Welcome to Sourav Samajik all rounder channel. Saurabh Samajik all rounder channel में आपका हार्दिक स्वागत है। चलिए आज बात करते हैं इंदिरा आवास के बारे में। जो आप लोगों को पता होगा कि अब इंदिरा आवास नाम नहीं रखा गया है, अब इसका नाम बदलकर प्रधानमंत्री आवास योजना रखा गया है, जिसे पीएम आवास के नाम से जाना जाता है। मैं जो जानकारी देता हूँ कोई फेक जानकारी नहीं देता हूँ, सही, सटीक और संपूर्ण जानकारी देने का प्रयास यानी कोशिश करता हूँ। पिछले वीडियो में मैंने बताया था कि अगर आपका इंदिरा आवास में है यानी नाम है तो कैसे चेक करें। पिछला वीडियो में मैंने ये बताया था कि अगर आपका इंदिरा आवास यानी पीएम आवास में, प्रधानमंत्री आवास योजना में नाम है तो अपना नाम खुद से कैसे चेक करें। इसका नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, जाकर चेक कर सकते हैं। ठीक है, तो मैं आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि अगर आपका नाम प्रधानमंत्री आवास योजना में है तो कितना पैसा मिलेंगे, क्या-क्या कागजात लगेंगे, कैसे आपका पैसा बैंक अकाउंट में आएंगे, कितने किस्त में आएंगे, आप लोगों को सारा जानकारी दूंगा। बस वीडियो को शुरू से अंत तक देखिए। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कुछ नहीं किए हैं, आप बिल्कुल सब्सक्राइब करके घंटी दबाने ना भूलें, क्योंकि आपको पीएम आवास के बारे में हमसे बेहतर जानकारी शायद कोई दे सकता है। मैं डिटेल से सारा जानकारी देने का कोशिश करता हूं और सारा जानकारी अवश्य दूंगा। अगर आपका नाम प्रधानमंत्री आवास योजना में आया है तो हमें कमेंट करके बताएं, अगर नहीं भी आया है तो हमें कमेंट करना और इन्फॉर्मेशन करने के लिए नहीं भूलें, क्योंकि नहीं आया गया है, कमेंट में इन्फॉर्मेशन कर दें। चलिए वीडियो को शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन था, क्या क्या कागजात लगेंगे अगर आपका नाम प्रधानमंत्री आवास योजना में आया है तो कितना पैसा मिलेंगे। तो चलिए सबसे पहले आपको ऑल फैमिली का आधार कार्ड का फोटो स्टेट, दो कॉपी पासपोर्ट साइज यानी हाफ फोटो जिसे बोला जाता है, पासपोर्ट साइज का फोटो लगेंगे। अब जिसका नाम से, यानी कि तीसरा स्टेप है, जिसका नाम से इंदिरा यानी प्रधानमंत्री आवास योजना आया है या जिसे प्रधानमंत्री आवास का दूसरा नाम घर, निकेतन, गृह, तो पर्यायवाची शब्द में नहीं जाना, आवास मतलब जो होता है घर के भी नाम से जाना जाता है। तो जिसका घर इंदिरा आवास यानी प्रधानमंत्री आवास योजना में जिसका घर आया है, ठीक है, उसी का बैंक अकाउंट नंबर, जमीन का रसीद लगेंगे। अगर आपका घर संथाल के ज़मीन पर बनाए हैं और आप रहते हैं और आपका नाम pm Awas Yojana में आ गया है तो रिजेक्ट होने की संभावना है, क्योंकि निजी संपत्ति होना चाहिए। कोई भी संथाल के ज़मीन यानी बिक्री पर वो सिर्फ संथाल ही बना सकते हैं, अदर कोई बनाने पर उस पर किसी भी हर हाल में प्रधानमंत्री आवास योजना नहीं आएंगे, रिजेक्ट हो जाएंगे। तीसरा सवाल है कि आपको अगर प्रधानमंत्री आवास योजना में नाम आ गए तो कितना पैसा मिलेंगे। तो सूत्रों के हवाले से ये खबर आ रही है कि अगर आपका नाम प्रधानमंत्री आवास योजना में आ गए हैं तो गांव मोहल्ले वाले को अढ़ाई लाख रुपये मिलेंगे। एक लाख नहीं, दो लाख नहीं, पूरा पूरा अढ़ाई लाख रुपया मिलेंगे। उसके अलावा गांव वाले के अलावा यानी जो शहर में रहते हैं उसके लिए अलग से चार या साढ़े चार लाख रुपये का एस्टीमेट बनाया गया है। जितना मैं कागजात के बारे में बताया हूँ, सारा कागजात आपको अपने वार्ड मेंबर या मुखिया के हाथों सौंपना होगा और सही से जानकारी के लिए उसे भेज देना होगा, और वो भी पूरी तरह से अपना मोबाइल नंबर लिखकर पूरी तरह से आधार कार्ड पर लिखकर भेज दे। तो मैं कुछ मतलब कि वीडियो वी एल डब्ल्यू और मुखिया के माध्यम से मैं अपने मोहल्ले गांव यानी कि उसी के बारे में जिसका जिसका इंदिरा आवास या पीएम आवास में नाम आया है उसका पूरा डिटेल मैं आप लोगों के सामने दिखाता हूं कि किसका किसका नाम आया है, किसका किसका नहीं आया है। और पिछला वीडियो में जो बताए हैं आप अपने से देख सकते हैं कि कैसे अपना नाम चेक करें, कहीं कोई तो छिपा तो नहीं रहा है, तो अपने से अपना नाम खुद चेक करें, किसी के भरोसे पर ना जिए। तो चलिए वीडियो को दिखाते हैं किसका किसका नाम है, आप अपना नाम चेक कर सकते हैं। तो वीडियो को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो ऐसा गलती ना करें। अब वीडियो को यानी मेरे चैनल जो है उसको सब्सक्राइब करके घंटी दबा दें ताकि कोई भी अपडेट आपको सबसे पहले मिल जाएगा।
तो सारा लिस्ट को मैं आपके सामने रख देता हूं, सारा लिस्ट आप अपने से चेक कर सकते हैं, ठीक है। आप अपना नाम खुद अपने से चेक करें, देखिए किस प्रकार है। सारा लिस्ट का डिटेल मैं आप लोगों को दे दिया हूं, आप स्क्रीनशॉट या बड़ा कर करके आप इसे देख सकते हैं और पूरी तरह से समझ सकते हैं कि आपका नाम है या नहीं। खोजने की कोई ज़रूरत नहीं, बस एक इंतज़ार कीजिए, सारा लिस्ट को आप एक एक करके स्टेप बाय स्टेप चेक कर लीजिए, आपका सारा टेंशन दूर हो जाएगा और किसी का भरोसा पर ना जिए।